Hi friends, welcome back to my YouTube channel techiebeez. दोस्तों, जल्द ही Amazon पे तोशिबा के टीवीज लॉन्च होने वाले हैं। इन टीवीज की खासियत ये है कि इनमें काफ़ी हाई स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं, लेकिन फिर भी इन्हें एक अफोर्डेबल प्राइस रेंज में रखा गया है। आज मैं आपके लिए Toshiba U5050 series के 50 इंचेस 4K TV का Review लेकर आई हूँ, जिसका प्राइस केवल 32,990 है। इस TV की परचेज लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगी कि ये एक मेड इन India प्रोडक्ट है, जिसे आंध्र प्रदेश के चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में मैन्युफैक्चर किया गया है। तोशिबा के अल्टीमेट सीरीज के U5050 TVs तीन साइजेस में अवेलेबल हैं, 55, 50 और 43 इंचेस। Toshiba U5050 series के सारे 4K TVs की पिक्चर क्वालिटी ऑलमोस्ट सिमिलर है। बस 43 इंच 4K TV में आपको 30 वॉट्स की जगह 24 वॉट्स के स्पीकर्स दिए गए हैं। इससे पहले कि मैं ये वीडियो शुरू करूं, आप जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी अगली वीडियो के रिलीज होते ही आपको उसकी जानकारी मिल जाए। तो चलिए अब ये वीडियो इस 50 इंचेस TV की Unboxing से शुरू करते हैं। TV इस तरह के कार्डबोर्ड बॉक्स में पैक होकर आता है। बॉक्स के ऊपर इस TV की हाइलाइट्स मेंशन की गई हैं। बॉक्स के अंदर इस TV के अलावा एक remote, 2 piece table top stands, दो ट्रिपल ए बैटरीज, एक वॉल माउंट, कुछ स्क्रूज, ये क्विक स्टार्ट गाइड और एक वारंटी कार्ड मिलता है। TV की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसको कंस्ट्रक्ट करने के लिए हाई ग्रेड प्लास्टिक और मेटल का यूज किया गया है। तीन तरफ से ये TV ऑलमोस्ट बेजललेस है, जो इसे एक एलिगेंट लुक इम्पार्ट करता है। इस TV का बेजल ब्लैक ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है, जबकि टेबल टॉप स्टैंड पे मेटालिक ग्रे मैट फिनिश दी गई है। नीचे के बेजल के लेफ्ट साइड में तोशिबा की ब्रांडिंग दी गई है। बिल्कुल सेंटर में नीचे की ओर एक फिजिकल बटन भी प्रोवाइड किया गया है। साइड से भी ये TV काफी स्लिम है और टेबल टॉप स्टैंड मेटालिक है, जिसे सोनी TV जैसा ब्लेड डिजाइन दिया गया है, जो इसको एक प्रीमियम कैटेगरी में ले आता है। रेयर की ओर high grade black plastic finish दी गई है, जिसपे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिजाइनिंग की गई है। पीछे की ओर थोड़ा नीचे सेंटर में एक क्वार्टर सर्कल सा डिजाइन दिया गया है, जिसके साइड और बैक में पोर्ट्स दी गई हैं। ओवरऑल लुक्स में ये TV बहुत बढ़िया लगता है, जो किसी भी रूम की एस्थेटिक्स को इन्हेंस करने की क्षमता रखता है। तोशिबा के इस TV में तीन HDMI और दो USB पोर्ट्स हैं। HDMI ARC और CEC दोनों ही इसमें आपको मिल जाती हैं। तीनों HDMI port 2.0 है, जिनका HDCP version 2.2 है और USB का भी 2.0 ही दिया गया है। इस TV में antenna port, AV port, Ethernet port, optical digital port के साथ कॉम्पोजिट इनपुट पोर्ट्स भी दी गई हैं। इसमें आपको बिल्ट इन वाईफाई दिया गया है, साथ में है 5G support. इसमें ब्लूटूथ दिया गया है, जिसके थ्रू आप इस TV से अपना हेडफोन, गेमिंग कंसोल और होम थिएटर्स वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं। रिमोट की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और ये एक स्लिम इलोंगेटेड डिजाइन के साथ आता है जो पकड़ने में काफी कंफर्टेबल है। इसमें आपको नेटफ्लिक्स, Amazon प्राइम, यूट्यूब और मीडिया के डायरेक्ट बटन्स मिल जाते हैं। साथ में है वॉइस कमांड फीचर। ये TV बिल्ट इन एलेक्सा के साथ आता है। आप इस TV को वॉइस कमांड से भी ऑपरेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसे इको डॉट या फिर Amazon इको से भी कंट्रोल कर पाएंगे। अपने फ़ोन में रिमोट नाउ ऐप इंस्टॉल करके अपने फ़ोन से भी आप इस TV को ऑपरेट कर सकते हैं। इस TV में VA पैनल दिया गया है, रिस्पॉन्स टाइम 8 मिली सेकेंड है और स्टैटिक कंट्रास्ट रेशियो 5000:1 है। इसमें सीवो 4K HDR के अलावा HDR10, Dolby Vision, HLG का सपोर्ट भी दिया गया है। इसके अलावा इसमें UHD AI upscaler, ultra colour enhancer, noise reduction, depth enhancer, 4K resolution plus और अल्ट्रा डिमिंग भी दी गई है। सीवो 4K HDR engine Toshiba का अपना 4K engine है जो कंपनी के अकॉर्डिंग बहुत बढ़िया पिक्चर क्वालिटी रिप्रोड्यूस करता है। कंपनी का कहना है कि अल्ट्रा डिमिंग पिक्चर्स को जोन में बांटकर हर जोन को एनालाइज करके पिक्चर रिक्वायरमेंट के हिसाब से कंट्रास्ट इन्हांसमेंट कर्व को अप्लाई करके डीपर ब्लैक्स और ब्राइटर वाइट्स देता है। तोशिबा के इस TV के ब्लैक्स बहुत डीप तो नहीं, लेकिन अच्छे हैं। ग्रे की यूनिफॉर्मिटी ज़्यादा अच्छी नहीं है, साइड्स में और सेंटर में डर्टी पैच इफेक्ट देखा जा सकता है। ब्राइटनेस की बात की जाए तो कंपनी ने इसकी वैल्यू कहीं नहीं दी है, लेकिन देखने में इस TV की ब्राइटनेस अच्छी लगती है। ब्राइट रूम में भी ये TV अच्छा परफॉर्म करता है। आउट ऑफ द बॉक्स इस TV का कलर रिप्रोडक्शन मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, लेकिन कैलिब्रेशन करने के बाद आपको इसमें काफ़ी अच्छा कलर रिप्रोडक्शन देखने को मिल जाता है। इस TV के कलर्स में एक्यूरेसी भी देखने को मिलती है और कलर्स ब्राइट और पंची लगते हैं। पिक्चर्स में आपको अच्छी डिटेल क्लियरिटी देखने को मिल जाती है। आप इस TV पे अंधेरे की वो सारी डिटेल्स भी बहुत क्लैरिटी से देख सकते हैं जो दूसरे कई टीवीज में हार्डली विजिबल होंगी। 4K videos इस TV पे बहुत ही बढ़िया दिखती हैं, उनमें आपको शार्पनेस, क्लैरिटी और बढ़िया कलर रिप्रोडक्शन देखने को मिल जाता है। इस TV का HDR performance budget category में अच्छा कहा जाएगा।
एच डी आर वीडियोस देखते समय H D R settings automatically switch on हो जाती हैं और आपको उन्हें सेट करने का ऑप्शन भी मिल जाता है, जैसे H D R day, H D R night, H D R dynamic और H D R sports. Dolby Vision की वीडियोस देखते समय भी TV की internal settings automatically Dolby Vision पे स्विच ऑन हो जाती हैं और आपको इसमें Dolby Vision bright, Dolby Vision dark और डॉल्बी विजन कस्टम का ऑप्शन मिल जाता है। इस TV का रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज है और मोशन ब्लर को कम करने के लिए इसमें A M R plus technology दी गई है, लेकिन फास्ट पेस्ड एक्शन सीन्स में आप इस TV में भी मोशन ब्लर को अवॉइड नहीं कर सकते हैं। इस TV की पिक्चर अपस्केलिंग कैपेबिलिटी बहुत अच्छी तो नहीं, लेकिन ठीक ठाक कही जा सकती है। फुल एच डी वीडियोस इस पे अच्छी दिखती हैं, हालांकि वो मुझे बहुत ज़्यादा अपस्केल होती नहीं लगी। इस TV की पिक्चर अपस्केलिंग कैपेबिलिटी सेटिस्फैक्ट्री है। फुल एच डी और सेवन ट्वेंटी पी वीडियोस इस पे अच्छे रेजोल्यूशन में प्ले होती हैं। एच डी चैनल्स इस पे बढ़िया दिखते हैं और एच डी चैनल्स भी अच्छे लगते हैं। इस TV का व्यूइंग एंगल ज़्यादा अच्छा नहीं है, एक्सट्रीम एंगल से देखने पे कलर्स थोड़े वॉश्ड आउट होते दिखते हैं। इस TV में 30 वाट्स आउटपुट के दो स्पीकर्स दिए गए हैं जो डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं। इस TV की ऑडियो बहुत लाउड तो नहीं, लेकिन एक बड़े साइज रूम के लिए भी सफिशिएंट है।
की आदत है।
चलिए मैं आपको साफ साफ बता देता हूँ, इस रहस्यमय घटना में कोई राज जरूर छुपा है, लेकिन हम उससे खुद भी बेखबर हैं।
मोहन प्यारे तुम सा रे ग म प रे ग म प ध ग म प ध नि म प ध नि ध प ध नि ध रे ग रि ध नि ध ध नि ध नि ध नि ध नि ध प म ध।
सेटिंग्स करने के बाद आपको इस TV में अच्छा बेस मिल जाता है, लेकिन ट्रेबल की कमी थोड़ी महसूस होती है। ओवरऑल इस TV की ऑडियो क्लैरिटी अच्छी है, डायलॉग डिलीवरी में भी काफी भारीपन महसूस होता है, लेकिन 30 वाट्स के स्पीकर्स डॉल्बी एटमॉस का कोई खास थ्री डी इफेक्ट देते नहीं दिखते हैं। अगर आप इसे एक अच्छे डॉल्बी एटमॉस होम थिएटर से H D M I A R C के थ्रू कनेक्ट कर दें तो आपको डॉल्बी एटमॉस का अच्छा थ्री डी ऑडियो एक्सपीरियंस मिल जाएगा। मैंने best Dolby Atmos sound bars पे वीडियो बनाई है, आप उसे चेक कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये TV विदा ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है। इसमें आपको मल्टी कोर कॉर्टेक्स सीपीयू और माली 480 एमपी ग्राफिक प्रोसेसर दिया गया है। इसकी रैम 1.5 जीबी है और इंटरनल मेमोरी 4 जीबी दी गई है। वीडा एक लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है जो एंड्रॉयड TV के मुकाबले जल्दी बूट अप होता है और लॉन्ग रन में भी आपका TV स्लो डाउन नहीं होगा। बस इसकी अपनी लिमिटेशंस होती हैं, जैसे सैमसंग के टाइजन की होती हैं। इसमें आपको वही एप्लीकेशंस मिलेंगी जो कंपनी प्रीलोड करके भेजेगी। बाहर के ऐप्स आप इस पे साइड लोड नहीं कर पाएंगे। इस TV में आपको गूगल प्ले स्टोर नहीं मिलेगा, बल्कि तोशिबा स्टोर होगा। लेकिन वीडा ओएस में आपको लाइव TV और अनलिमिटेड वीओडी कंटेंट्स भी देखने को मिल जाते हैं। इस TV पे आप बाहर से ऐप साइड लोड नहीं कर पाएंगे। अभी इसमें डिज्नी हॉटस्टार, जी फाइव और जियो सिनेमा जैसे एप्लीकेशंस आपको नहीं मिलेंगे। लेकिन कंपनी का कहना है कि नेक्स्ट ईयर इस वीडा 3 ऑपरेटिंग सिस्टम को वीडा 4 अपडेट दी जाएगी और तब बहुत सारे और एप्लीकेशंस को इंक्लूड कर लिया जाएगा। एलेक्सा वॉइस कमांड फीचर अच्छे से काम करता है, हालांकि वो मुझे गूगल वॉइस कमांड जितना रिस्पॉन्सिव नहीं लगा। उसे एक आध बार कमांड को समझने में प्रॉब्लम हुई। इस TV में स्क्रीन मिररिंग दी गई है और डीएलएनए सपोर्ट भी दिया गया है। आप अपने फ़ोन और लैपटॉप्स दोनों को इस TV पे मिरर कर पाएंगे। मिररिंग इसमें बहुत ही स्मूथली होती है। आप इस TV की बड़ी स्क्रीन पे अपने फ़ोन के कंटेंट्स को स्मूथली बिना किसी लैग के कास्ट कर सकते हैं। इसकी स्क्रीन मिररिंग इतनी अच्छी है कि आप इस पे पबजी जैसे गेम्स भी कास्ट कर सकते हैं। इस TV का गेमिंग परफॉर्मेंस अच्छा है। आप इस पे पीसी या फिर कंसोल के थ्रू गेमिंग कर सकते हैं। आफ्टर सेल सर्विसेज की बात की जाए तो कंपनी क्लेम करती है कि इंडिया में उनके 450 से भी अधिक सर्विस सेंटर्स 18,500 पिन कोड्स पे प्रोवाइड किए जाएंगे। गाइस, मुझे इस TV का ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा लगा। हाई स्पेसिफिकेशंस होने के बावजूद इसको एक अफोर्डेबल प्राइस पे लॉन्च किया जा रहा है, जो इस TV को काफ़ी अट्रैक्टिव डील बनाता है। अगर आप इस TV को खरीदने का मन बनाते हैं तो आप इसे लॉन्च के 4 दिनों के अंदर ही खरीद लीजिए, जिससे कि आपको इस TV के पैनल पे एक्स्ट्रा 4 सालों की वारंटी मिल जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and stay safe.